इंग स्टुडेंट्स टूडे वी विल स्टार्ट फ्रॉम सम नंबर फाइव ऑफ एक्सरसाइज 2.4 पेटा यह सम मैंने आपको होमवक दिया था देखे आफ सॉल्व दिस सम 1729 इसकी आपने प्राइम फैक्टरिजेशन करनी है देखे सबसे वहले हमने टू से इसकी डिविज को प्लस करते हो तो आपके पास 19 आ जाता है इसका मतलब है यह 3 से भी डिविजिबल नहीं होगा क्योंकि 3 के टेबल में 19 नहीं आता उसके बाद हम 5 से डिवाइड करके देखेंगे 5 की डिविजिबल्टी क्या है 5 और 0 उसके बीवाइड नहीं होगा उसके बाद 7 से मैंने यहां पे side पे divide करके देखा है देखे 7 से divide किया तो यह हमारे पास आ गया number 247 यहां पे 7 लिख दिया इधर मैंने 247 लिख दिया उसके बाद देखे फिर से इसी number को मैंने 7 से divide करके देखा, क्योंकि same way 2 से divide ने होगा, 3 से नहीं होगा, 5 से नहीं होगा सेवन से किया हमारे पास बच गया keys इसक़ मतलब हो यह फ्रक्टर इसका नहीं है इसको हिको हम नहीं लेंगे शैवन से नहीं ए करेंगे उसके बाद मैंने 11 डिवाइड़ करके एक करें तरियला यह यह 11 ऑद में इंसा नहीं हो रहा तो इसको हम यहीं पर छोड़ देंगे तो हम लिखते हैं कि 7 x 13 x 19 इसके देखें नेक्स पार्ट में क्या पुछा है arrange the factors in ascending order and find the relation between two consecutive prime factors देखें यह पहले से ही ascending order में 7, 13, 19 अगर कोई student पहले 13 लिख देता है फिर 7 लिख देता है, फिर 19 लिख देता है पहले इसको ascending order में लिख लेना है 7 को पहले 13 को फिर 19 को ascending यही होता है na smallest to greatest उन्होंने पूछा कि इसका अपस में relation क्या है find the relation between two consecutive prime numbers देखें इनका relation का है दो consecutive prime numbers का 7 और 13, 13 और 19 का देखें यहां से यहां पे 6 number increase हो रहे हैं तो हम नीचे यह लाइन लिख देंगे each factor is 6 more than the previous factor यह आपने rough erase कर देना बाद में लिखने के बाद pencil से ओके, now come to the question number 6 इसकी statement आप खूद लिख लोगे देखें, which factors are not included in the prime factorization of a composite number कहते है, prime factorization जब आप करते हो किसी composite number की किसी composite number की prime factorization करते हैं तो कौन से numbers नहीं आते हैं देखें, जैसे मैं example side पे ले ले लेते हूँ 4, ठीक है, 4 is a composite number आपको यह आउ, example ले सकते हो 9, 15, 6 देखें, जब हम prime factorization करते हैं हम को भी ऐसे लिख कर सकते हैं prime factorization में, this is wrong अगर हम 4 की prime factorization हमने करने हैं बिटा, come to the question number 7 look at the 7 question number यह आप खुद करोगे, ओके do on the book now come to the next exercise बिटा, come to the exercise 2.5 page number 2.20, यह divisibility का chapter है इसमें 2, 3, 6, 4, 8, 9, 11 की divisibility दी है हम one by one करेंगे, आपने divisibilities 5th में भी की थी अब देखें, first sum क्या है test the divisibility of the following numbers by 2 देखें, इसके 3 parts है हम सारे parts नहीं करेंगे इसका मैं first और third part करूँगी second part आप rough notebook पे करोगे fair पे नहीं करोगे okay, now come to the first part test the divisibility by 2 देखें, 2 की divisibility क्या होती है last dessert जो होता है वो क्या होना चाहिए even 0, 2, 4, 6, 8 ये वाले desserts अगर होते हैं तो वो even है तो आप लिखोगे कैसे इसको उंडरलाइन कर लोगे last dessert is equal to 0 0 is divisible by 2 0, 2 से divisible है therefore, 6, 5, 2, 0 आगे comment डालके is divisible by 2 ये complete हो गया last dessert आपने लिख दिया 0 0 को आपने लिख दिया divisible है 2 से उसके बाद जो number आपको given है वो लिखके comment डालके आपने लिख देना है 2 से भी divisible है अगर 0 की जगा 1 आ जाता है फिर हम क्या लिखेंगे is not divisible clear? तो ये हमारा हो गया first part now come to the second part देखो क्योंकि वो odd वाला है third फिर से even first और second part करेंगे third आप खुद करोगे 9, 8, 4, 3, 2, 5 हाँ जी last dessert क्या है last dessert is equal to 5 this is odd number अगर bracket में लिखना है odd लिख सकते है otherwise there is no need 5 is not divisible by 2 therefore this number is not divisible by 2 ओके बिटा we will start second sum tomorrow एक important thing देखिए जिस दिन भी आपका test मंदे को मैंने बोला है test का तो आप लोगों ने अपने अच्छे से सबसे उपर स्टार्टिंग में अपना name, row number और class section अच्छे से mention करना है अगर किसी का मुझे अच्छे से नहीं पता चला तो मैंने उसका test disqualify कर देना है उसको check नहीं करना और second thing आपने group में वो test डालना है मेरे personal number पे किसी ने वो test नहीं डालना is it clear और किसी ने cheating नहीं करनी अपने अपने parents के पास बैठ के वो test करना है और मुझे आपने 335 तक सबी ने वो test भीज़ देना है अगर किसी की emergency कोई problem होती है network की जहां किसी कोई कोई problem है तो वो personal number पे send करके साथ में reason लिख के देगा कि इस कारण से मैंने टेस्ट आपके personal number पे आ रहा है जब बाद में आ रहा है ओके तो आप लोगों ने ये भी नी बाद में बोलना कि मैं हमारा test check हो गया sums के answer बता दो अगर ऐसे मुझे stupid से questions आप लोगों ने पूछे तो मैंने आप लोगों के test वापिस नहीं करने फिर आप लोग देखते रहोगे आगे भी टेस्ट नहीं होगे और आपके जो test होने है वो आपने वो जो आपको थिन सी notebook मिली थी test notebook उसके उपर देने है properly आपने उसके उपर date, day और आपना chapter जो है exercise और अपना roll number सारा mention कर देना उपर अपना name roll number और section mention करना उसके नीचे आप exercise ज्यादा ने लिखोगे बस exercise लिख देना 1.1 to 1.5 उसके नीचे आपने test करना है अगर वायचांस आपने two pages use की हैं तो आप next page पे भी उपर अपना name section और roll number लिखोगे clear और आप लोगों ने 3.35 तक ये मुझे submit करवाना है उसके बाद time over हो जाएगा फिर आपका test में accept नहीं करूँगी ओके